हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीक्वेंस की, कि सीक्वेंस क्या होता है और फिर हम देखेंगे कि Bounded सीक्वेंस क्या होता है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं कि सीक्वेंस क्या है। तो जो डेफिनेशन है वो ये है, वो क्या कहती है कि एक सीक्वेंस क्या है, एक फंक्शन है f with the domain natural number, जिसका एक ऐसा फंक्शन है जिसका जो डोमेन होगा वो नेचुरल नंबर होगा और जो इसकी रेंज होगी वो क्या होगी, रियल नंबर होगी। That is, इसका मतलब क्या है कि ये चीज़ है, ठीक है। कैसे, ठीक है, यहाँ से यहाँ पर एक फंक्शन होगा एफ जिसकी क्या है, डोमेन क्या होगा, नेचुरल नंबर होगा और रेंज क्या है, रियल नंबर होगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा, ठीक, नेचुरल नंबर। अब हमें पता है कि वन से स्टार्ट होता है, one two three dash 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 so on. तो जो यहाँ पे रेंज में जो, जो नंबर्स आएंगे वो कैसे आएंगे, एफ वन वन की वजह से, एफ टू टू की वजह से, एफ थ्री थ्री से वजह से और डॉट डॉट, ऐसे ही हमारे को नंबर्स मिलते रहेंगे, ठीक है, रेंज में, जो कि हमारा रेंज में क्या है, रियल नंबर का सेट है बनेगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि इसकी नोटेशन कैसे है, कि नोटेशन कैसे बनेगी एफ की। ये हमें देखना है कि मान लेते हैं कि चलिए कि जो, जो वैल्यू है एफ की एन पे वो ए एन है, ठीक है, ठीक है। तो जो वैल्यू है एफ की एन पे, ठीक, एन जो कि नेचुरल नंबर का होगा वो ए एन होगा। मतलब इस लाइन का मतलब क्या है कि जो एफ एन होगा वो ए एन होगा, मतलब यहाँ पर कोई एन एलिमेंट होगा तो जब उसकी मैपिंग करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, यहाँ पर एफ एन मिलेगा, जो कि क्या होगा, ए एन होगा, ठीक है, वो रियल नंबर में आएगा, ठीक है। तो इसका जो सीक्वेंस है, इसकी जो नोटेशन है वो हम लोग कैसा यूज़ करते हैं, इसकी जो नोटेशन है जैसे डिनोट करते हैं, डिनोटेड बाय, ठीक, वो कुछ ऐसे हम लोग करते हैं नोटेशन, ठीक, या तो ऐसा भी नोटेशन हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये डिनोट किया जाता है। तो अब जैसे कि एन का अगर मैं मान लूँ तो ये जो ए एन है ये हमारा कुछ जनरल टर्म दिखाएगा, ठीक है। कैसे, जैसे कि अब समझता हूँ, जैसे कि एफ वन पे अगर मैं देखूँ, ठीक, ये एन कहाँ पे होगा, नेचुरल नंबर, तो एफ वन जब इस मैपिंग के थ्रू मैं देखूँगा तो एफ वन क्या हो जाएगा, ए वन, एफ टू क्या हो जाएगा, ए टू, थ्री पर क्या हो जाएगा, एफ थ्री, ए थ्री आ जाएगा, ठीक, एंड सो ऑन, ऐसे ही चीज़ें होती रहेंगी, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि जब एन मैंने वन लिया तो ए वन आया, तो ए वन को बोलेंगे हम लोग पहला टर्म, टू पे ए टू आया जिसको सेकंड टर्म बोलेंगे, थ्री पर क्या आया, एफ थ्री क्या आया, ए थ्री आया, जिसको हम लोग अपना क्या बोलेंगे, थर्ड टर्म बोलेंगे। तो ऐसे ही सो ऑन ऐसी चीज़ें चीज़ें हमारी होती रहेंगी।
ठीक है। तो इस सीक्वेंस को हम इसी लिए जो है ऐसे डिनोट करते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम। अब उसके बाद जो है हमारा जो ये ए एन होता है, जो ए एन आता है, इसी को क्या कहते हैं, एनथ टर्म भी बोलते हैं, ठीक है, या कुछ लोग क्या कहते हैं इसमें जो है जनरल टर्म भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, जनरल टर्म भी इसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रही बात सीक्वेंस की, सीक्वेंस की डेफिनेशन क्या है, अब कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम इसको एग्जांपल से देखते हैं कि कैसा क्या होता है सीक्वेंस, ठीक। एग्जांपल ले लेते हैं, तो पहला एग्जांपल ले लेते हैं एफ एन, ठीक, एफ एन ले लेते हैं। तो एफ एन हमारा हो गया थ्री एन प्लस वन, ठीक है। इसको सीक्वेंस के फॉर्म में अगर लिख दूँ तो कुछ ऐसा होगा। और ये एन कहाँ पे था, एन हमारा नेचुरल नंबर था जो कि है one two three and so on. तो जब मैं ऐसे ही चीज़ें इसको रखता रहूँगा तो वन रखूँगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पर फोर, ठीक है। टू रखूँगा थ्री टू ज़ा सिक्स, वन कितना हो जाएगा सेवन हो जाएगा। ऐसे ही जब मैं थ्री रखूँगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और एक ही हो जाएगा टेन और सो ऑन, ऐसे ही मैं रखता रहूँगा तो हमें ये सीक्वेंस हमारी मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा होता है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगर मैं एफ एन ले लूँ एन स्क्वायर, ठीक है, तो इसको सीक्वेंस की फॉर्म में लिख दूँ एन स्क्वायर, और मैं ऐसे ही वन रखूँ तो वन, टू रखूँगा तो फोर, थ्री रखूँगा तो नाइन, और फोर रखूँगा तो sixteen and so on, five रखूँगा तो ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ऐसे ही हमारा ये आता रहेगा। तो ये है हमारी सीक्वेंस, हमारी सीक्वेंस की डेफिनेशन, ठीक है। अब कॉपी कर सकते हैं आप लोग। तो ये रही सीक्वेंस की डेफिनेशन। अब हम लोग चलते हैं कि हमारा जो Bounded सीक्वेंस होता है वो क्या होता है, ठीक है। तो अब हम लोग बात करेंगे Bounded सीक्वेंस की, ठीक है। अ सीक्वेंस ए एन, ठीक, मैंने बताया था ना जो नोटेशन है ए एन लेंगे, तो a sequence A N is, ठीक, इसको हम लोग क्या कहेंगे। सबसे पहले तो Bounded पढ़ने से पहले bounded above और bounded Below समझ लें तो Bounded समझने में थोड़ी दिक्कत कम होगी, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि bounded above क्या है हमारे लिए। तो bounded above अगर मैं देख लूँ, ठीक है, bounded above, ठीक है, if there exist you, अगर हमारे पास एक यू है, ठीक, सच that सच दैट क्या हो जाएगा, such that for all n जो हमारा ए एन है वो क्या हो जाए, लेस देन या इक्वल टू हो जाए उस यू के, तो हमारा वो सीक्वेंस जो है bounded above कहलाएगा। ठीक है, वो सीक्वेंस हमारा bounded above कहलाएगा और हम कहेंगे कि u is upper bound for the sequence a n. ठीक है, कोई प्रॉब्लम bounded above में? जैसे कि इसको एक एग्जांपल से समझते हैं हम लोग bounded above. जैसे मैं एक सीक्वेंस मैंने ले लिया, हम्म, F N, N N plus one ले लिया। ठीक है, यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है वो डिनोमिनेटर से बड़ा है, तो सीधी सी बात है जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आएगा, वन से छोटा आएगा। तो जितने भी इस सीक्वेंस में आएंगे, अगर मैं सीक्वेंस की फॉर्म में ले लूँ किसको, n n plus one by n plus one को ले लूँ, सीक्वेंस के ले लूँ, तो ये वन से हमेशा छोटा आएगा। तो ये सीक्वेंस क्या है हमारा, ये जो ठीक हमें जो ये मिला, क्या मिला, जो ए एन है हमारा, ए एन यहाँ पर क्या है, एन एन प्लस वन है, ये क्या होगा, हमेशा छोटा होगा, ठीक, किससे, वन से। ठीक है, किससे छोटा होगा, वन से छोटा होने वाला है, तो इसीलिए वन हमारा क्या हो जाएगा, bounded above. ठीक है, यहाँ पर इक्वल भी हो सकता है, ग्रेटर भी हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर दोनों कंडीशन लगी हुई है। और ये हमारा यू कैसा होगा, यू हमारा कोई जो है क्या होगा, रियल नंबर होगा। ठीक है, ये हो गया bounded above की डेफिनेशन। अब हम लोग चलते हैं bounded Below की तरफ। ठीक, bounded Below क्या हो गया, तो ये भी इफ देयर एग्जिस्ट, ठीक, अगर क्या हो जाए, एक हमने यू ले लिया तो एक एल ले लेते हैं, सच that क्या हो जाए, फॉर ऑल एन जो हमारा ए एन हो जाए वो क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा एल से। ठीक, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे, तो हम क्या कह देंगे कि L is lower bound for a n. ठीक, एक एग्जांपल से इसको देखते हैं क्या हो जाएगा, सेम यही ले लेते हैं। ठीक, थोड़ा सा चेंजेस करेंगे इसमें, एन प्लस वन ले लेते हैं बाई एन। ठीक है, तो इस चीज़ को अगर मैं क्या लिख दूँ, ब्रेक करके लिख दूँ तो ऐसा लिख सकता हूँ ठीक, और ये क्या होता है, वन, वन बाई एन, ठीक। और एन क्या है, नेचुरल नंबर है, वन से लेकर one two three dot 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 ऐसे ही नंबर्स आएंगे। यहाँ पे पुट करूँगा, मैं जो देख रहा हूँ कि सारे नंबर्स क्योंकि वन है और वन में ऐड करेंगे तो ये वन से हमेशा क्या आने वाला है, बड़ा आएगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये चीज़ क्या होगी हमारी, ग्रेटर देन वन होगी। मतलब क्या आया, n plus one by n greater than one, तो वन हमारा क्या है यहाँ पर, लोअर बाउंड है, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, वन इज़ लोअर बाउंड, ठीक, किसका, n plus one by n sequence है जो हमारा, उसका लोअर बाउंड हो जाएगा, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेता हूँ इसका मैं। अगर मैं ये पहला हो गया, अगर मैं दूसरा एग्जांपल ले लेता हूँ एन स्क्वायर का, ठीक है, तो इसमें कैसे कैसे टर्म्स आएंगे, one four nine sixteen and so on, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं कि वन से सारे नंबर या तो वन से बराबर होंगे, ठीक, मतलब एक कंडीशन हो सकती है ना कि ये बराबर हो सकता है या क्या होगा, सॉरी लोअर देन में चेक करना है हमें, तो या इक्वल होगा या क्या नंबर होंगे, सारे नंबर्स ये वन से बड़े ही आएंगे, ठीक है। तो सारे नंबर वन से ही बड़े आ गए, ठीक, कम तो आएगा नहीं। तो वन हमारा यहाँ पर क्या है, वन इज़ लोअर बाउंड, ठीक, वन इज़ लोअर बाउंड हो गया। तो ये वहाँ पर हमने क्या देख लिया कि वन इस सीक्वेंस में भी है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम। अब हम देखते हैं कि Bounded Below देख चुके हैं, bounded above देख चुके हैं, तो बाउंडेड सीक्वेंस क्या होती है, जो हमारी हेडिंग थी ये बाउंडेड सीक्वेंस, ये क्या है, ठीक है। तो बाउंडेड सीक्वेंस में हम देखते हैं कि इफ़ अ सीक्वेंस, अगर सीक्वेंस दोनों ही है, मतलब वो बाउंडेड भी अबव भी है और बाउंडेड बिलो भी है, तो वो सीक्वेंस हम क्या कहेंगे, वो सीक्वेंस है बाउंडेड सीक्वेंस कहलाएगा, ठीक है। जैसे कि ये नोटेशन वाइज अगर मैं देख लूँ तो वो कुछ ऐसा होगा, ठीक है, तो ये कुछ ऐसा होगा, ठीक है। मतलब इस तरीके इस तरीके से क्या पता चल रहा है कि ये bounded Below भी है और bounded above भी है, दोनों है। तो ऐसे सीक्वेंस को, ऐसे ए एन को, ऐसे बाउंडेड सीक्वेंस, ऐसे सीक्वेंस को हम लोग क्या कहते हैं, बाउंडेड सीक्वेंस कहते हैं, ठीक। कुछ एग्जाम्पल और लेके हम लोग टेस्ट करते हैं, चेक करते हैं इस चीज़ को। जैसे कि अगर मैंने आपको दे दिया एग्जाम्पल में, अगर मैंने दे दिया वन बाई एन, ये सीक्वेंस दे दिया, ठीक है, तो ये क्या है, ये है हमारा बाउंडेड। क्यों बाउंडेड है, चेक करते हैं, ठीक। ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है क्योंकि एन होता है नेचुरल नंबर, वन रखूँगा तब भी बड़ा आएगा ज़ीरो से, ठीक है। और ठीक, वन रखूँगा तो वन आ गया, ठीक है। जब टू रखूँगा तो वन बाई टू, वन से छोटा, तो मतलब वन एक ऐसा नंबर हमें मिल गया कि जो बाकी सीक्वेंस के जो नंबर आएंगे, या तो एक नंबर जो होगा वो बराबर होगा, बाकी या बाकी सारे जितने भी आएंगे वो सब इससे क्या होंगे, छोटे ही आ रहे होंगे। तो इसलिए ये क्या हुआ, इस Bounded सीक्वेंस की डेफिनेशन को फॉलो कर रहा है, इसलिए ये जो सीक्वेंस है वन बाई एन हमारा कैसा सीक्वेंस है, Bounded सीक्वेंस है, ठीक है। एक और एग्जांपल हम लोग लेते हैं कि अगर मैंने सीक्वेंस ले लिया एन, ठीक, अब ये Bounded सीक्वेंस है या नहीं है, ठीक है, क्या है ये, देखो Bounded Below तो है ये, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमें एक ऐसा नंबर मिल गया है, वो नंबर वन है, ठीक, वन भी हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है, तो ये हमारा कैसा है, ये जो हमारा हो गया ये क्या हो गया, Bounded Below तो है ही, ठीक, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है कि ये Bounded Below क्यों नहीं है। तो अब मान लेते हैं कि आप देखते हैं कि bounded above है या नहीं, ठीक है, क्या देखना है हमें कि bounded above है या नहीं। अगर ये ऐसा हो जाता है तो ये सीक्वेंस हमारा Bounded सीक्वेंस हो जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं कि कोई नंबर ले लिया हंड्रेड, तो अब हंड्रेड है, ठीक है, इस सीक्वेंस में ही आएगा क्योंकि एन नेचुरल नंबर है, हंड्रेड भी एक नेचुरल नंबर है, यहाँ पर हंड्रेड रखा तो सीक्वेंस में हंड्रेड आ गया, ठीक है। फिर जब मैंने वन हंड्रेड वन रखा तो वन हंड्रेड वन आ गया सीक्वेंस में, तो इस तरीके से थाउजेंड रखा तो हम उससे बड़ा नंबर आ गया। तो इसीलिए हम क्या देख रहे हैं कि जितने भी मैं नंबर रखूँगा उसके लिए हमारे पास एक बड़ा नंबर ऐसे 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 मिलता जाएगा, तो हमें कोई ऐसा नंबर नहीं मिलेगा जिससे सारे नंबर्स छोटे हो जाएंगे या कोई बराबर होंगे। मतलब ये जो Bounded above है कंडीशन, ये सेटिस्फाई नहीं हो रही है, ठीक, ये सेटिस्फाई नहीं हो रही है। तो ये क्या इम्प्लाइज करता है कि ये जो सीक्वेंस है ये क्या है, ये जो है सीक्वेंस क्या है हमारा, Bounded सीक्वेंस नहीं है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम तो सारे क्लियर्स हो गए डाउट। तो एक चीज़ और है कि अगर u एक अपर बाउंड है तो सो एनी कोई भी बहुत सारे नंबर होंगे तो ग्रेटर हो जाएंगे u से। मतलब कहने का मतलब क्या है कि जैसे ये अपर बाउंड है, ठीक, तो और भी बहुत सारे हो सकते हैं इसके अपर बाउंड, ठीक। जैसे ये कि, किसी एक नंबर से छोटा है, ऐसे एग्जांपल मान लेते हैं हंड्रेड से छोटा है सारे नंबर है, तो हंड्रेड एंड फाइव से भी यही होगा, टू हंड्रेड से भी होगा, तो मतलब एक से ज़्यादा हमें अपर बाउंड मिल सकते हैं, ठीक। ऐसे ही लोअर बाउंड में आते हैं तो एक से ज़्यादा हमें लोअर बाउंड मिल सकते हैं, ठीक। क्या पता ये वन से छोटा हो, जैसे ये ज़ीरो से क्या है, ठीक, ज़ीरो ये सेटिस्फाई कर रहा है लोअर बाउंड, तो इसके बाद हमारा क्या हो सकता है, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव भी हो सकता है, उससे भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। अगर मैं ज़ीरो की जगह लिखूँ तो मतलब बहुत सारे मुझे लोअर बाउंड भी मिल जाएंगे इसके, ठीक है। तो इसी से जो है कॉन्सेप्ट निकला Supremum और Infimum का।
ठीक। तो वो Supremum और Infimum, Supremum को कहते हैं लोएस्ट अपर बाउंड। मतलब क्या है इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझो कि इसके पीछे क्या है, इसका मतलब समझ, ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी क्या है और क्यों नाम रखा गया, ठीक है। Supremum किसको कहते हैं, देखो अपर बाउंड तो बहुत सारे होंगे, मैंने अभी बताया कि अपर बाउंड एक हंड्रेड अगर इसका है एग्जांपल मान लेते हो तो हंड्रेड एंड फाइव भी होगा, हंड्रेड एंड टेन भी होगा, टू हंड्रेड भी होगा, लेकिन उन सारे अपर बाउंड्स में देखो बेसिक कंडीशन, सबसे पहले कंडीशन क्या होनी चाहिए कि वो अपर बाउंड होने चाहिए सारे नंबर, और उसके बाद जो उनमें से सबसे लोअर होगा, जो सबसे लोअर होगा जैसे कि हंड्रेड अगर हम एग्जांपल एक मान लेते हैं जो हमने लिया, तो वही Supremum होगा हमारा, वही होगा, बाकी नंबर अपर बाउंड हो गए पर वो Supremum नहीं बोलूँगा मैं उसको। इसी तरीके से Infimum को बोलते हैं हम ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। मतलब क्या है कि जैसे ज़ीरो है, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव है, माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे लोअर बाउंड आ जाएंगे, लेकिन जो उन उन लोअर बाउंड में सबसे पहले कंडीशन यहाँ पे भी है कि सारे जो होने चाहिए वो लोअर बाउंड होने चाहिए। तो अब जो ग्रेटेस्ट होगा, जो सबसे बड़ा होगा, उसी को ही Infimum बोलेंगे, बाकी सबको हम लोग लोअर बाउंड तो बोलेंगे पर Infimum नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो ये हमारी जो है चीज़ें ख़त्म हुई, सीक्वेंस ख़त्म हो गया हमारा, Bounded सीक्वेंस ख़त्म हो गया। अब अनबाउंडेड सीक्वेंस उसे कहते हैं जो Bounded ना हो, उसे अनबाउंडेड कह सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे सीक्वेंस को हम लोग अनबाउंडेड कह सकते हैं। जैसे ये है हमारा अनबाउंडेड है, क्योंकि ये क्या था, Bounded Below था पर bounded above नहीं था, मतलब ओवरऑल क्या हुआ कि ये Bounded सीक्वेंस नहीं है, तो कैसा सीक्वेंस है ये, अनबाउंडेड सीक्वेंस आ जाएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज आपको आज का हमारा कॉन्सेप्ट समझ में आया, और हमारी वीडियोस को ऐसे ही देखते रहिए, प्यार करते रहिए, ठीक है। और अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए, ठीक है, और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की न्यूज़ आप तक पहुंचती रहे। Thank you for the watching video.